तो जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि इस बार BHU BSc nursing entrance exam NEET के थ्रू होंगे और नीट के थ्रू एग्ज़ाम होने का सीधा सा मतलब है कि आपके आने वाले जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होंगे वो टफ होंगे। तो आपके इस प्रॉब्लम को देखते हुए आने वाले दिनों में मैं आप सभी के लिए बायो और केमिस्ट्री से जुड़े हुए ऐसे वीडियो अपलोड करूंगा जो कि प्रीवियस ईयर नीट में पूछे गए हैं और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे नीट के पैटर्न को समझने के लिए कि किस तरह के क्वेश्चन आपके नीट के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं लेसन फर्स्ट से, जीव जगत। यानी कि इस वीडियो में हम जीव जगत से जुड़े हुए जितने भी इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू हैं जो कि नीट में पूछे गए हैं उनको सॉल्व करेंगे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन है, स्थिर जाति संकल्पना किसने प्रस्तावित की? और ये क्वेश्चन 1988 के नीट एग्जाम में पूछा गया है। तो आपको बता दें कि स्थिर जाति संकल्पना दिया था लीनियस ने, यानी कि आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कैरोलस लीनियस ने 1758 में नामकरण की द्विनाम पद्धति का विकास किया और इन्होंने ही स्थिर जाति संकल्पना दी थी। तो ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा। जनरली हम सभी जानते हैं कि लीनियस ने द्विनाम पद्धति दिया था, लेकिन आप ये भी याद रखिएगा कि ये स्थिर जाति संकल्पना को भी दिए थे। आइए चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन है, नई वर्गिकी यानी कि न्यू सिस्टमेटिक्स शब्द का उपयोग सबसे पहले किसने किया? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी, जूलियन हेक्सले। आइए मैं आपको इसको एक्सप्लेन करके समझा देता हूँ। तो अनेक जो आधुनिक जैव वैज्ञानिक थे उन्होंने जो टैक्सोनॉमी थी उसमें जैव विकास तथा जीवों के जो जाति संबंध थे उनको जोड़ते थे, परंतु उनकी बाह्य संरचना, समानता और असमानता पर वो ध्यान नहीं देते थे। और इस तरह का वर्गीकरण कहलाया जातीय वृत्तीय वर्गीकरण। इस वर्गीकरण को क्लेडिस्टिक वर्गीकरण भी कहते हैं। तो नोट कर लीजिएगा कि जातीय वृत्तीय वर्गीकरण को हम क्लेडिस्टिक वर्गीकरण भी कहते हैं। और इस प्रकार से एक नई वर्गिकी का विकास हुआ जिसे जूलियन हेक्सले ने 1940 में शुरू किया। इसमें जीवों के पारिस्थितिकी, कार्यकी, जैव रसायन, कोशिका विज्ञान, अनुवांशिकी इत्यादि लक्षणों को सम्मिलित करके जीवों को वर्गीकृत किया गया। आज चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, बेंथम तथा हुकर द्वारा दिया गया वर्गीकरण है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने आपको बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन से जुड़ा हुआ टॉपिक पढ़ाया हुआ है जिसका प्लेलिस्ट का लिंक मैंने नीचे वीडियो में दे रखा है, आप उस वीडियो को देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा हुआ है। तो उसमें मैंने बताया हुआ है कि जो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन है उसमें सबसे पहला है प्राकृतिक वर्गीकरण, और प्राकृतिक वर्गीकरण देने वाले साइंटिस्ट थे बेंथम तथा हुकर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। तो मैं बता दूं कि प्राकृतिक वर्गीकरण जो था वो जीवों के प्राकृतिक संबंधों पर आधारित था। और यहाँ पर आप एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट नोट कर लीजिएगा कि बेंथम तथा हुकर ने वर्गीकरण की जो प्राकृतिक पद्धति थी वो अपनी किताब जेनेरा प्लेंटेरम में लिखी थी। तो याद रखिएगा कि बेंथम हुकर ने जो बुक लिखा था वो था जेनेरा प्लांटेरम। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है, वर्गीकरण की कृत्रिम पद्धति सर्वप्रथम किसने दी थी? तो वर्गीकरण की जो कृत्रिम पद्धति थी सर्वप्रथम दिया था लीनियस ने। यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, लीनियस द्वारा उपयोग की गई वर्गीकरण की पद्धति थी। तो अभी हमने पीछे देखा था कि लीनियस ने सर्वप्रथम कृत्रिम पद्धति दिया था, यानी कि वर्गीकरण की कृत्रिम पद्धति को बताया था। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि लीनियस ने जो वर्गीकरण की कृत्रिम पद्धति की शुरुआत की थी उसका आधार था लैंगिक लक्षण, जैसे कि क्रिप्टोगेमिया, मोनोसिया, मोनोएंड्रिया, डाइएंड्रिया, पॉलीएंड्रिया इत्यादि। इसे सामान्य रूप से वर्गीकरण की लैंगिक पद्धति भी कहते हैं। तो आप इसे भी याद रखिएगा, क्वेश्चन में पूछ भी सकता है कृत्रिम वर्गीकरण को सामान्यतः किस पद्धति के नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा लैंगिक पद्धति के नाम से जाना जाता है, लेकिन किसके केस में हम लीनियस के केस में बात करेंगे, ठीक है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, लीनियस ने नामकरण की एक पद्धति का विकास किया जिसे कहते हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, हम सभी जानते हैं कि लीनियस ने द्विनाम पद्धति भी दिया था। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। तो जैसा कि मैंने आपको बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन वाले वीडियो में बता रखा था कि जो प्रथम वैज्ञानिक पद्धति था नामकरण का वो था बहुपद नामकरण पद्धति, जिनमें कि हम अनेक लक्षणों से किसी भी जीव का वर्गीकरण करते थे। जैसे अगर हम बात करें केरियोफाइलम, तो केरियोफाइलम का नाम था केरियोफाइलम सेक्सीटिलम फोलिस ग्रेमिनियस अम्बेटेलिस कोरिम्बिस। आप देख सकते हैं कि इतना बड़ा नाम है। तो इस पद्धति को वैज्ञानिकों ने मान्यता नहीं दी क्योंकि इसको याद करना बहुत कठिन था, और इस परेशानी को दूर करने के लिए कैरोलस लीनियस ने द्विनाम पद्धति दिया था, जिसमें कि हम सभी जानते हैं कि जो प्रथम पद होता है वो वंश होता है और जो दूसरा पद होता है वो जाति होती है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, टेक्सोनॉमी या वर्गीकरण की आधारभूत इकाई या सबसे छोटी इकाई है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, हम सभी जानते हैं कि वर्गीकरण यानी कि टेक्सोनॉमी की जो सबसे छोटी इकाई है वो है जाति, यानी कि आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट है, एक टेक्सॉन है। एक टेक्सॉन का मतलब क्या है? आपके ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है संबंधित परिवार के समूह, दूसरा है संबंधित जाति के समूह, तीसरा है एक प्रकार के जीवित जीव, और चौथा ऑप्शन है किसी भी रैंक के टेक्सॉन के समूह। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि यदि आपने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन से रिलेटेड वीडियो नहीं देखा तो आप वो वीडियो देख लीजिए, क्योंकि उस वीडियो में मैंने आपको सब्जेक्टिव चीज़ें बताई हुई हैं और उसके साथ साथ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व भी कराया हुआ है। तो यदि आप सब्जेक्टिव जो टॉपिक है अगर उसको क्लियर रखते हैं तो आप आसानी से हर क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो यदि हम बात करें इस क्वेश्चन की, तो इस क्वेश्चन को भी मैंने उस वीडियो में बता रखा है। तो एक टैक्सान जीवित जीवों का समूह है।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मानव में सुधार के लिए अनुवांशिक सिद्धांतों का अनुप्रयोग कहलाता है। कहने का मतलब यह है कि अनुवांशिक सिद्धांतों का प्रयोग करके हम कैसे मानव में सुधार कर सकते हैं और उस पद्धति को हम क्या कहते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि यूजेनिक्स वह विज्ञान है जो मानव जाति के सुधार से संबंधित है और ये सुधार अनुवांशिक सिद्धांतों पर आधारित है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। अब आप इसको कैसे याद कर सकते हैं, मैं सीधा से बता दे रहा हूँ ट्रिक। इसमें जेनिक्स, जेनिक्स मतलब जेनेटिक्स, ठीक है ना। आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं कि यूजेनिक्स, तो यूजेनिक्स में क्या लगा हुआ है, जेनिक्स लगा हुआ है, तो जेनेटिक्स को इसको जोड़कर आप इसको याद कर सकते हैं। तो इससे आप कंफ्यूज भी नहीं होंगे और आपको इसका आंसर याद रहेगा। वहीं हम बात करें यूथेनिक्स की, तो वह विज्ञान है जो मानव के जीवन की परिस्थितियों तथा वातावरण के सुधार से संबंधित है। वहीं हम बात करें यूफेनिक्स की, तो यूफेनिक्स दैहिक कार्यों तथा अनुवांशिक दोषों का चिकित्सीय विधियों द्वारा उपचार का अध्ययन है। और चौथे ऑप्शन डी की बात करें एथेनोलॉजी की, तो मानव के विभिन्न जातियों, उनके वितरण, संबंध तथा क्रियाकलापों का अध्ययन इथेनोलॉजी कहलाता है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन है, जीवाश्मों का अध्ययन कहलाता है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आप सभी को आंसर पता होगा कि जीवाश्मों का अध्ययन कहलाता है जीवाश्म विज्ञान, यानी कि ऑप्शन ए सही है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, पौधे या जंतुओं के समूह जो समान लक्षण वाले किसी रैंक के होते हैं उसे कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी टैक्सॉन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, आधुनिक समय में वर्गीकरण का सबसे मुख्य आधार क्या है? आपका पहला ऑप्शन है आकारिकी में समानता, दूसरा है एनाटॉमी और कायिक लक्षण, तीसरा है प्रजनन के लक्षण और चौथा है मेरुदंड की उपस्थिति या फिर अनुपस्थिति। तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि जो आधुनिक समय में वर्गीकरण किया जाता है उसमें सभी लक्षणों को आधार माना जाता है, चाहे वो एनाटॉमी के लेवल पर हो चाहे वो फिजियोलॉजी के लेवल पर हो। तो इस आधार पर हमारा जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन बी है एनाटॉमी और कायिक लक्षण। आज चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, परिभाषिक शब्द संघ यानी कि फाइलम किसने दिया था? तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि शब्द संघ यानी कि फाइलम क्यूवियर ने दिया था और क्यूवियर को ही जीवाश्म विज्ञान का पिता भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा क्यूवियर जीवाश्म विज्ञान के पिता कहे जाते हैं और उन्होंने ही टर्म संघ यानी कि फाइलम दिया था। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, टैक्सोनॉमिक श्रेणी का क्रम है। तो टैक्सोनॉमी श्रेणी का जो क्रम है, सबसे पहले आता है प्रभाग, फिर उसके बाद आता है वर्ग, फिर उसके बाद आता है गण, फिर उसके बाद आता है कुल, फिर उसके बाद आता है ट्राइब, फिर आता है वंश और जाति। तो इस आधार पर देखें तो हमारा जो राइट ऑप्शन बनता है वो है ऑप्शन सी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 15 है, नामकरण की द्विनाम पद्धति का अर्थ है। तो आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है एक नाम दो वैज्ञानिकों द्वारा दिया गया हो, दूसरा ऑप्शन है एक वैज्ञानिक नाम जो वंश तथा जाति से बना हो, तीसरा ऑप्शन है दो नाम एक लेटिनाइज्ड और दूसरा आदमी का, और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो हम सभी जानते हैं कि द्विनाम पद्धति में जीवों के जो वैज्ञानिक नाम होते हैं उनमें पहला होता है वंश तथा दूसरा होता है जाति। तो इस हिसाब से हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का पहला पार्ट। आपको आज का पार्ट कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। किसी क्वेश्चन से रिलेटेड या फिर किसी टॉपिक से रिलेटेड आपको डाउट है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों आपने पूरे क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही किए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं देखना चाहता हूं कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले पार्ट में, यानी कि पार्ट टू में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।